Hello everyone, welcome back to my channel KIDSLEARNINGFUN. आज हम डिस्कस करने वाले हैं Class 2 Maths Worksheet और एग्जाम शीट। इन एग्जाम शीट की हेल्प से आप अपने बच्चों की प्रिपरेशन घर पे करवा सकते हैं। जैसा कि सभी जानते हैं कि अभी हमारे फाइनल टर्म के एग्जाम्स होने वाले हैं, तो बच्चों की प्रिपरेशन आप इन वर्कशीट की हेल्प पे घर पे करवा सकते हैं। सो ज़रूर इन वर्कशीट को अपने बच्चों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनकी एग्जाम की प्रिपरेशन जो है वो अच्छे से हो पाए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल KIDSLEARNINGFUN पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, आपको वीडियोस जो है वो हेल्पफुल लग रही हैं, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही बेल नोटिफिकेशन पे जाकर के ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली जितनी भी न्यू वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। सो फर्स्ट क्वेश्चन हमने यहाँ पे लिया है, write the number name for the given number. बच्चों को क्लास 2 में नंबर नेम आने बहुत ज़रूरी है, तो उसकी प्रैक्टिस भी आपको बच्चों को करवानी है और फिर इस तरीके से नंबर्स दे करके आप घर पे उनकी प्रैक्टिस करवा सकते हैं। सो पहले नंबर पे हमें दिया गया है 55। सो 55 की हमें यहाँ पे स्पेलिंग लिखनी है। तो हमें लिखना है F I F T Y, 55। 117। सो सबसे पहले हम लिखेंगे O N E 1, then हम लिखना है 100, H U N D R E D, 117, S E V E N T E E N, 17। इसके बाद है 215। सो यहाँ पे हम लिखेंगे T W O 200, H U N D R E D 100, 15, F I F T E E N. मैं इनको साथ ही साथ इसलिए बोल रही हूँ कि अगर आप ये वर्कशीट बच्चों को करवा रहे हैं तो ये जब वीडियो आप दिखाएंगे तो बच्चों को साथ ही साथ स्पेलिंग भी याद हो जाएगी। नेक्स्ट नंबर पे हमें दिया गया है 99। सो 99 की स्पेलिंग हमें लिखनी है N I N E T Y, N I N E 9, 99। तो यहाँ पे हमने क्वेश्चन कंप्लीट किया है number name for the given numbers. So next question है राइट ग्रेटर देन और lesser than sign in the boxes. तो यहाँ पे हमें जो नंबर्स दिए गए हैं उनके अंदर हमें एक बॉक्स दिया गया है, हमें देखना है कौन सा नंबर हमारा ग्रेटर नंबर है और कौन सा नंबर हमारा लेसर नंबर है, तो उसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे साइन लगाने हैं। सो फर्स्ट नंबर पे हमें दिया गया है 24 एंड 32। सो 32 हमारा ग्रेटर नंबर है, इसको हमें कैसे फाइंड आउट करना है? सबसे पहले हम चेक करेंगे वंस की प्लेस पे, यहाँ पे है 2 और यहाँ पे है 4। देन हमें चेक करना है टेंस की प्लेस पे 2 एंड 3। सो 3 हमारा बिगर नंबर है, तो हमारा बिगर नंबर हुआ 32। सो साइन आएगा हमारा इस तरफ।
55, 45, 55 हमारा ग्रेटर नंबर है। 62, 62, दोनों नंबर इक्वल हैं तो हमें यहाँ पे इक्वल टू का साइन लगाना है। नेक्स्ट नंबर दिया गया है 150, सो 100 हमारा ग्रेटर नंबर है। नेक्स्ट नंबर हमें दिया गया है 1 7 17 एंड 19, सो 19 हमारा ग्रेटर नंबर है। इसी के अकॉर्डिंग हमें ये क्वेश्चंस भी कंप्लीट करने हैं। तो यहाँ पे हमने हमारे ये वाले क्वेश्चंस भी कंप्लीट कर लिए हैं। क्वेश्चन नंबर 3 में हमें मिला है match the numbers that comes before, between and after. Before, between and after के ऊपर भी मैंने एक स्पेसिफिकली वीडियो बनाई हुई है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो प्लीज़ आप वहां जाके उसको चेक कर सकते हैं। तो फर्स्ट नंबर पे हमें दिया गया है 24 और उससे बिफोर हमें ब्लैंक दिया गया है, तो 24 से बिफोर नंबर आएगा बच्चों 2 3 23। देन नंबर आया है 63, सो 63 से पहले नंबर आता है 62। 72 का आफ्टर नंबर पूछा गया है तो आएगा 73, 68, 69, 88, 89 एंड 90। ये हमारा बिटवीन नंबर था। 112, 113 एंड 114 हमें दिया गया है। इसी प्रकार से हमें ये क्वेश्चंस भी कंप्लीट करने हैं। सो, यहाँ पे हमने हमारे बाकी के बचे हुए क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिए हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है match the number name with correct numbers. तो यहाँ पे हमें नंबर नेम दिए गए हैं और यहाँ पे हमें नंबर्स दिए गए हैं। हमें नंबर नेम्स को रीड करना है एंड then उनको नंबर के साथ मैच करना है। तो फर्स्ट नंबर पे दिया गया है 66। 66 ये स्पेलिंग है नंबर की, यानी कि नंबर नेम है। तो यहाँ पे है 66 इधर, तो इसको हमें इसके साथ मैच करना है। 38, 38 नंबर है हमारा यहाँ पे सेकंड लास्ट में। 100, सो 100 है हमारा सबसे नीचे। 207, 207 है ऊपर, तो इसको हमें ऊपर ले जाके मैच करना है। 93, 93 भी हमारा सबसे ऊपर दिया गया है, हम इसको मैच कर देंगे। 300, 300 हमारा थर्ड नंबर पे दिया गया है, तो ये भी हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। क्वेश्चन नंबर 5 है सर्कल दी स्मॉलेस्ट नंबर। यहाँ पे हमें कुछ नंबर्स दिए गए हैं, इनको हमें रीड करना है एंड देन फाइंड आउट करना है स्मॉलेस्ट नंबर को, और फिर उसको हमें क्या करना है, सर्कल करना है। तो पहला क्वेश्चन है हमारा 62, 93, 24, 31, 11। तो सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है हमारा यहाँ पे 11। 76, 42, 98, 182। सो स्मॉलेस्ट नंबर है हमारा 42।
13, 20, 55, 8, 64। सो यहाँ पे है हमारा स्मॉलेस्ट नंबर 8। इसी प्रकार से बाकी टू क्वेश्चंस भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है 100 एंड लास्ट में जो क्वेश्चन दिया गया है उसमें हमारा सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है 3। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 6, circle the biggest number. पहले हमने स्मॉलेस्ट नंबर देखा था, अब हमें यहाँ पे बिगेस्ट नंबर को देख करके उसको सर्कल करना है। सो, सबसे पहले दिया गया है 100, 62, 93, 120 एंड 43। सो सबसे बिगेस्ट नंबर है हमारा 120। इसमें देखेंगे हम हमारा सबसे बिगेस्ट नंबर है 72। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारा बिगेस्ट नंबर है 153। नेक्स्ट क्वेश्चन में है 29, 92, 62, 29, 68। सो बिगेस्ट नंबर है हमारा 92 एंड लास्ट रो में हमारा बिगेस्ट नंबर है 99। सो इसी प्रकार से smallest number and biggest number की प्रैक्टिस आप घर पे बच्चों को करवा सकते हैं। So here we have question number 8, write the place value of. तो यहाँ पे हमें नंबर दिए गए हैं और उनके नीचे हमें यहाँ पे ब्लैक स्केच पेन से निशान लगा के दिया गया है। तो यानी कि जिस नंबर के नीचे हमें यहाँ पे निशान लगा के दिया गया है उसकी हमें प्लेस वैल्यू फाइंड करके यहाँ पे लिखनी है। तो फर्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है 27 और प्लेस वैल्यू पूछी है 2 की, यानी कि 2 जो है वो कहाँ स्टैंड कर रहा है। 2 है हमारा टेंस की प्लेस पे और 7 है वंस की प्लेस पे। तो यहाँ पे आंसर आएगा 20। 68, 68 में 6 की वैल्यू पूछी है, सो 6 जो है वो टेंस की प्लेस पे है, तो आंसर आएगा 60। 93, 93 में 3 की वैल्यू पूछी है, तो ये वंस की प्लेस पे है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे 3। 54, आंसर आएगा हमारा 50 50। 87, सो 7 है वंस की प्लेस पे, तो हम लिखेंगे यहाँ पे 7। इसी प्रकार से आपको ये क्वेश्चंस भी बच्चों से करवाने हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है write the short form of given number. So यहाँ पे हमें नंबर्स दिए गए हैं, इनकी हमें शॉर्ट फॉर्म लिखनी है। तो चलिए इनको सॉल्व कर लेते हैं। 20 plus 3 is equal to 23, 60 plus 2 62, 30 plus 4 34, 50 plus 6 56, 20 plus 1 21। Next देख लेते हैं 80 प्लस 3, 80 प्लस 3 कितना होता है बच्चों? 83। 70 प्लस 5 75, 10 प्लस 3 13. 20 plus 7 27. And last में है 90 plus 2 equals to 92. So आज हम लोगों ने डिस्कस किया है class 2 Maths Test Paper. So hopefully ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। अगर आपके बच्चों के लिए ये वीडियो हेल्पफुल है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही अपने सभी फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.